साथियों, आज आईआईटी भुवनेश्वर को ओडिशा के देश के प्रतिभाशाली इंजीनियरों के लिए, युवाओं के लिए समर्पित करने का मुझे सौभाग्य मिला है। इसके निर्माण में 1260 करोड़ रुपए खर्च किए गए हैं। ये भव्य कैंपस आने वाले समय में ओडिशा के नौजवानों के सपनों को, इन सपनों के सेंटर तो बनेगा ही, यहां के युवाओं के लिए रोजगार का नया माध्यम भी सिद्ध होगा। आईआईटी के इस कैंपस में ओडिशा के स्थानीय उद्योगों, यहां के जंगलों में मौजूद संपदा से जुड़ी रिसर्च होगी। यहां के आदिवासी बहन भाइयों के जीवन को बेहतर बनाने के लिए नई तकनीक पर शोध होगा। ये संस्थान देश और दुनिया के लिए उच्च स्तर के इंजीनियर और उद्यमी तो पैदा करेगा ही, ओडिशा को भी हाई टेक औद्योगिक विकास के रास्ते पर आगे ले जाने में अहम भूमिका निभाएगा। इसके अलावा आने वाले दिनों में बरहामपुर में करीब 1600 करोड़ रुपए की, 1600 करोड़ रुपए की लागत से Indian Institute of Science Education and Research, इसका भी काम शुरू होने वाला है। साथियों, शिक्षा, विज्ञान और टेक्नोलॉजी से जुड़े ऐसे अनेक संस्थान बीते साढ़े चार वर्षों में केंद्र सरकार ने देश भर में स्वीकृत किए हैं। ये सरकार के उस विजन को ही आगे बढ़ाता है जिसके तहत न्यू india, नया भारत, उसको दुनिया के लिए आधुनिक टेक्नोलॉजी और स्टार्टअप्स का हब बनाने का प्रयास किया जा रहा है। मुझे उम्मीद है कि उड़ीसा के ये नए संस्थान नॉलेज और इनोवेशन की ओडिशा की अपनी पुरातन पहचान को और मजबूत करेंगे।